अगले तत्व की बात करते हैं, फास्फोरस। तो फास्फोरस तत्व जो है, अगर हम जीवों की बात करें तो इतना महत्वपूर्ण तत्व है कि इसके कारण से ही हमारा किडनी अच्छे से बेहतर ढंग से काम करता है। यही नहीं, फास्फोरस हड्डियों और दांतों को भी मजबूत रखता है। अगर इसकी कमी हो जाए तो हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा कॉमन बीमारी आप सुनते होंगे, घुटने में दर्द, आर्थराइटिस जिसको कहते हैं, वो हो जाता है। मसूड़ों में भी कुछ कुछ दिक्कत आ जाती है। तो ये तो थी जीवों में फास्फोरस की क्या उपयोगिता है। अब हम प्लांट्स की बात करते हैं। पौधा इसे मृदा से दो आयनों के रूप में प्राप्त करता है। एक है कैल्शियम और पोटेशियम के फॉस्फेट के रूप में, H P O four two minus या H P O four minus. तो यहाँ पर माइनस माइनस आप सुन रहे होंगे, तो पोटेशियम जो है फास्फोरस पौधे द्वारा ऋण आयन के रूप में अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में ग्रहण किया जाने वाला तत्व है। मतलब सर्वाधिक ऋणायन के रूप में जिस तत्व को पौधा ग्रहण करता है वह पहले स्थान पर है फास्फोरस, और दूसरे स्थान पर उसके बाद नाइट्रोजन और सल्फर है, जिन्हें ऋण आयन के रूप में पौधे ग्रहण करते हैं। प्रमुख कार्य, फास्फोरस न्यूक्लियोप्रोटीन और जीव द्रव्य साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। पौधे में समुचित विकास के लिए फास्फोरस प्रमुख तत्व है। एटीपी, एटीपी अर्थात एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जिसे हम ऊर्जा मुद्रा या करेंसी भी कहते हैं। तो जीवों के शरीर में जो करेंसी या मुद्रा होती है वो होती है एटीपी। तो इसके नाम में ही फॉस्फेट है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो यह एटीपी के रूप में जीवित कोशिकाओं के सर्वत्र उपयोगी ऊर्जा भंडार का अभिन्न अंग है। नेक्स्ट, यह एनएडी और एनएडीपी नामक एंजाइम में भी पाया जाता है, जिसको अगली, अगला जो अध्याय है उसमें विस्तार से आप अध्ययन करेंगे। केंद्रक और कोशिका विभाजन, आप सभी पढ़ते आ रहे हैं कि कोशिकाएं विभाजित होती हैं और अपने समान नई कोशिका बनाने की क्षमता रखती हैं। तो कोशिकाओं के विभाजन और वृद्धि केंद्रक व कोशिका के विभाजन में सहायक है। फलों के पकने और जड़ों के वर्धन में भी सहायक है। मूली, चुकंदर और आलू जो कंदीय फल हैं, जिनको हम जमीन के भीतर उगाते हैं या प्लांटेशन करते हैं, तो उनके भूमिगत भाग के में समुचित विकास के लिए फास्फोरस अत्यंत आवश्यक है। अगला है यह न्यूक्लिक एसिड, नाभिकीय अम्ल। अब ये न्यूक्लिक एसिड कहाँ पर से बात कर रही हूँ मैं? कोशिका जो होता है, कोशिका के मध्य भाग में नाभिक पाया जाता है और नाभिक में ही न्यूक्लिक एसिड या नाभिकीय अम्ल डीएनए और आरएनए पाया जाता है। तो डीएनए की जब हम डबल हेलिक्स की संरचना देखते हैं, वाटसन क्रिक मॉडल आपको बनाना आता ही होगा, तो उसमें हम देखते हैं कि शुगर और फॉस्फेट इन दोनों के बीच में बॉन्ड रहता है। तो बिल्कुल इसको हम ध्यान में रखेंगे कि जो डीएनए होता है या आरएनए नाभिकीय अम्ल है, उसका प्रमुख भाग होता है फास्फोरस और सभी फास्फोरिलेशन क्रिया में भाग लेता है। अब इसकी कमी या डेफिशिएंसी, सर्वप्रथम इसकी कमी से कैम्बियम की सक्रियता मंद पड़ जाती है और प्रोटीन संश्लेषण की गति पर इसका प्रतिकूल असर पड़ता है। और इससे पहले ही आप जान चुके हैं कि प्रोटीन कितना आवश्यक है। पत्तियों का रंग गहरा हरा और बैंगनी हो जाता है और पत्तियों की और पत्तियों का अग्रभाग मर जाता है। पत्तियां शीघ्र ही गिर जाती हैं और फलों के फल वृंतों पर, पत्तियों पर मृतक ऊतक के धब्बे या स्पॉट दिखाई देते हैं। तो ये हुए फास्फोरस की कमी के लक्षण। अब हम नेक्स्ट हमारा एलिमेंट है पोटेशियम, जिसका संकेत होता है के। पोटेशियम का सोर्स यदि हम देखें तो पौधों के मेरिस्टेम मेरिस्टेम प्रदेश जो विभाज्योतक होते हैं, कौन-कौन से भाग अभी पुनः स्मरण करा देती हूँ, जड़, तना और कलिका, जिनमें तेजी से वृद्धि होती है। पौधा ऊपर भी बढ़ता है और नीचे जमीन के अंदर भी बढ़ता है। तो इनका जो मेरिस्टेमेटिक जोन है या विभाज्योतक प्रदेश है, इसमें कैल्शियम प्रमुख रूप से मिलता है। और इसको किस रूप में पौधा ग्रहण करता है? पोटेशियम के नाइट्रेट्स या क्लोराइड के रूप में। ध्यान रखेंगे, पोटेशियम नाइट्रेट या पोटेशियम के क्लोराइड्स के रूप में पौधा इसको ग्रहण कर सकता है। इसकी उपस्थिति में पुष्प, फल और बीज स्वस्थ रहता है। यह फास्फोरिलेशन व प्रोटीन संश्लेषण में एंजाइम के लिए एक एक्टिवेटर का काम या सक्रिय कारक का कार्य करता है। और यह भी आप जानते हैं कि जब कोशिकाओं के बाहर और भीतर पदार्थों का आवागमन होता है तो पोटेशियम आयन सक्रिय भूमिका का निर्वहन करते हैं। न्यूनता के लक्षण। पोटेशियम की कमी से प्रोटीन सिंथेसिस पूरी तरह से रुक जाता है। और आप सभी जानते हैं कि प्रोटीन सभी जीवों के लिए कितना आवश्यक है। कोशिकाओं में कार्बनिक नाइट्रोजनस यौगिक एकत्रित हो जाते हैं और श्वसन की गति तीव्र हो जाती है। पत्तियां पीली और इनका अग्रभाग किनारे मुरझाकर झुलसे हुए नजर आते हैं। अब नेक्स्ट एलिमेंट है हमारा कैल्शियम। कैल्शियम सुनने से ही हमको बोन्स नजर आते हैं, हड्डियां नजर आती हैं। तो जीवों में तो बहुत आयत मात्रा में पाया जाता है, क्योंकि जितनी भी 206 हड्डियां हैं वो सब कहीं ना कहीं कैल्शियम से रिलेटेड है। तो कैल्शियम का नाम सुनते ही हमको हड्डियों का ही इमेज दिखाई देने लगता है। हरे पौधे में भी यह अधिकता में पाया जाता है। जीव शरीर में तो पाया ही जाता है, हरे पौधों में भी यह अधिकता में पाया जाता है। यह कोशिका भित्ति या सेल वॉल का मुख्य भाग मध्य पटलिका, मिडिल लेमिला या मध्य पटलिका बनाता है, जो कैल्शियम पेक्टेट की बनी होती है। कोशिका विभाजन के समय सेल वॉल का फॉर्मेशन अनिवार्य है। पौधों द्वारा इसका अवशोषण या एब्जॉर्प्शन मिट्टी से कैल्शियम के ion C A two plus ion के रूप में या द्विसंयोजक आयन के रूप में होता है। इसके कार्य, फर्स्ट वन is cytoplasm की जो अर्धपारगम्यता है या सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। हम सभी जानते हैं कि जो हमारा कोशिका झिल्ली होता है या साइटोप्लाज्म का जो मेम्ब्रेन होता है वो चयनात्मक झिल्ली या अर्धपारगम्य झिल्ली होता है। नाम से ही स्पष्ट है, अर्धपारगम्य मतलब हर कोई वहां प्रवेश नहीं कर सकता, कुछ सेलेक्टेड चीजें ही अंदर या बाहर आ सकती हैं। तो इस कैल्शियम की महत्वपूर्ण भूमिका होती है कि जो सेल मेम्ब्रेन है उसकी अर्धपारगम्यता या चयनात्मकता को यह बनाए रखता है, उसका निर्धारण, चयनात्मकता, पारगम्यता के चयन या निर्धारण में यह मदद करता है। सेल मेम्ब्रेन में प्रोटीन से जुड़कर लॉक की सिस्टम भी आपका ध्यान आ रहा होगा, आपने अध्ययन किया हुआ होगा। यह कार्बनिक अम्लों के टॉक्सिक इफेक्ट को भी रोकता है और जड़ों की वृद्धि को प्रोत्साहित करता है। साथ ही साथ यह समसूत्री विभाजन जब होता है, माइटोटिक डिवीजन होता है, उस समय तर्कु तंतु निर्माण या स्पिंडल फाइबर निर्माण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निर्वहन करता है। कुछ एंजाइम के सक्रिय करने व उपापचय गतिविधियों में भी कैल्शियम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। साथ ही साथ एक और ध्यान रखने योग्य इसमें बात है कि पुरानी पत्तियों में से यह पुरानी पत्तियों में जमा रहता है, तब इसका मोबिलाइजेशन नहीं होता। इसके पहले अध्याय में आपने पढ़ा होगा कि कुछ तत्व ऐसे होते हैं पौधों में जो डेड होने से पहले या मृत होने से पहले ट्रांसफर हो जाते हैं दूसरे नए अंगों में, लेकिन कैल्शियम एक ऐसा तत्व है जिसका रीमोबिलाइजेशन नहीं होता, अर्थात कैल्शियम कुछ तत्वों के समान गतिशील नहीं है, मतलब पुरानी पत्तियों से यह नवनिर्मित भाग में नहीं जाता है। इसकी कमी या डेफिशिएंसी, कैल्शियम की कमी से भूमि में, चूंकि कैल्शियम भूमि से प्राप्त करता है पौधा, तो भूमि में कैल्शियम की कमी होने से गुठलीदार फलों में या तो कम या गुठली नहीं ही बनती है, या गुठली बनना या बीज बनना रुक जाता है। तो इससे हमको क्या नुकसान है? हमको तो पता है ना कि सामान्य तरीका पौधा लगाने का तो बीज बोकर ही हम नया पौधा लगाते हैं, तो ये हमारे लिए फायदेमंद नहीं है। भले ही हमें बिना बीज के पपीता चाहिए, बिना, लेकिन कई पौधे में हमको गुठलियाँ जरूरी है, तभी तो हम नया प्लांट लगा पाएंगे। पौधे के जड़, तना व पत्तियों पर भी इसका घातक प्रभाव पड़ता है और उनका ग्रोथ या वृद्धि रुक जाती है, इनहिबिट हो जाती है। कोशिका भित्ति जो है कैल्शियम पेक्टेट से बनी होती है, कैल्शियम से बनी होती है, तो इसकी कमी से भित्ति कमजोर हो जाती है और कोशिकाएं अव्यवस्थित हो जाती हैं।
युवा पत्तियों के किनारे क्लोरोफिल की कमी से पत्तियां पीली पड़ जाती हैं। स्टूडेंट्स, अभी हम वृहद पोषक तत्वों के बारे में पढ़ रहे हैं। बस दो ही तत्व बचे हैं, मैग्नीशियम और सल्फर। फिर जल्दी से हम सूक्ष्म पोषक तत्वों के बारे में पढ़ेंगे। यदि आपके पास क्लोरोफिल नहीं होगा तो पौधे में फिर कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो सबसे बड़ा इसका इम्पोर्टेंस ये है कि मैग्नीशियम ग्रीन पिगमेंट क्लोरोफिल इसका अनिवार्य घटक है। और आप सभी जानते हैं कि ग्रीन पिगमेंट कितना आवश्यक है, क्योंकि इसी से फोटोसिंथेसिस होता है और हमारे लिए भी तो भोजन वही बना पाते हैं। तो ये जो मैग्नीशियम है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश जो ऊर्जा होती है, प्रकाश ऊर्जा, फोटो एनर्जी जो होता है, उसको ये एक्टिवेट होकर ट्रैप करते हैं और इसी से ही फोटोसिंथेसिस हो पाता है, कार्बोहाइड्रेट बन पाता है और एटीपी भी बन पाता है। एटीपी समझे? यदि आपके जेब में पैसे रहते हैं तब आप मार्केट में तरह-तरह की चीज़ें खरीद लेते हैं, तो एटीपी भी हमारी ऊर्जा करेंसी है जो हमारे बॉडी में स्टोर रहती है। जिस प्रकार से जिनके पास जितना मनी वो इंसान उतना ही रिच समझा जाता है, तो वैसे ही जिनके बॉडी में जितनी एटीपी होती है उसे उतना ही ऊर्जा संपन्न हम मान सकते हैं जीव विज्ञान की भाषा में। मैग्नीशियम जो है कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फैट्स, इनके निर्माण में भी अत्यंत आवश्यक है। चूँकि मैग्नीशियम फास्फोरस उपापचय से घनिष्ठ रूप से संबंधित होता है, इसलिए यह प्रोटीन संश्लेषण का भी अनिवार्य घटक है और आपकी हमारी जो बॉडी का स्ट्रक्चर है वो प्रोटीन्स के ही कारण से है। यह कुछ एंजाइम्स जैसे कि कार्बोक्सिलेज, पेप्केस, इनका एक्टिवेटर का भी कार्य करता है और धान्य फसलों में यह मुख्य भूमिका निभाता है। इनसे ही हम बीजों से पर्याप्त रूप से तेल निकाल सकते हैं या तेल निर्माण कर सकते हैं। और हमारे कोशिका का जो मध्य भाग न्यूक्लिक एसिड है, जिसे डीएनए और आरएनए हम कहते हैं, इनके निर्माण में भी अत्यंत आवश्यक है। साथ ही साथ कोशिका के मिडिल लैमिला बनाने और राइबोसोम्स, राइबोसोम्स में एक सूक्ष्म, एक छोटा भाग, एक बड़ा भाग, तो इसकी संरचना को बनाए रखने में भी मैग्नीशियम का अत्यंत ही उपयोग है। तो इस प्रकार मैग्नीशियम पौधों के लिए अत्यंत अनिवार्य तत्व है। मैग्नीशियम हमारे सेल में उपस्थित न्यूक्लिक एसिड, डीएनए और आरएनए का भी अनिवार्य घटक है। साथ ही साथ यह सेल्स के मिडिल लैमिला के निर्माण और राइबोसोम्स की संरचना को बनाकर रखने में भी महत्वपूर्ण योगदान रखता है कि मैग्नीशियम को पौधा किस रूप में ग्रहण करता है। तो सॉइल से मैग्नीशियम को M G double plus ion, magnesium double positive ion के रूप में, मैग्नीशियम आयन के रूप में ग्रहण करता है और इसकी कमी से क्लोरोसिस होता है। अभी आपने जाना कि यह हरित लवक या क्लोरोफिल का अनिवार्य घटक है, तो इसकी कमी से पौधे की पत्तियां पीली सफ़ेद हो जाती हैं और यह जो क्लोरोसिस या हरिमहीनता है सर्वप्रथम पुरानी पत्तियों में होता है और इसके बाद धीरे-धीरे यह लक्षण नई पत्तियों, युवा पत्तियों में भी आता है और धीरे से पौधे की मृत्यु भी क्लोरोसिस से हो सकती है। तो इस प्रकार से जो मैग्नीशियम है इसकी कमी से धीरे-धीरे पत्तियां पूरी डेड हो जाती हैं। अब अगला तत्व है, अंतिम तत्व वृहद पोषक तत्वों का सल्फर। सल्फर या जिसे हम गंधक भी कहते हैं, इसे पौधे मिट्टी से सल्फेट आयन के रूप में ग्रहण करते हैं। प्रोटीन्स में सल्फर मिलता है, सरसों के तेल में पर्याप्त मिलता है, तो इन पौधों के वृद्धि के लिए सल्फर अत्यंत ही आवश्यक होता है। और साथ ही साथ आजकल मार्केट में एक गोभी की तरह ग्रीन गोभी आ रहा है, ब्रोकली। ब्रोकली एक ऐसा वेजिटेबल है, ऐसी सब्जी है जिसमें सबसे अधिक फाइबर भी पाया जाता है, तो इनमें भी सल्फर प्रमुख रूप से उपलब्ध होता है। साथ ही साथ यह पौधों में कैल्शियम और पोटेशियम के रूप में ग्रहण किया जाता है। और दो एमिनो एसिड बहुत अच्छे से याद रखेंगे, आप में से किसी का नाम सृष्टि होगा, किसी का नाम दृष्टि होगा, तो उसी से जुड़ मिलता जुलता एमिनो एसिड है सिस्टीन। तो सिस्टीन जो एमिनो एसिड है और मिथियोनिन एमिनो एसिड है, ये इसमें सल्फर जो स्ट्रक्चर हम अगर अगले चैप्टर में हम देखेंगे तो इसमें इसका स्ट्रक्चर में सल्फर पाया ही जाता है, अर्थात उसमें मौजूद रहता है। और आप में से सभी लोग गोरा बनना चाहते होंगे, इसके लिए कुछ लोग फेयर एंड लवली लगाते हैं, कुछ पॉन्ड्स के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, या बहुत सारे जो आपके पास उपलब्ध है, जो आपको अच्छा लगता है वो प्रोडक्ट आप लगाते हैं, या कुछ लोग घरेलू नुस्खे भी अपनाते हैं। तो गोरा बनाने वाला जो हमारा पिगमेंट है, मेलेनिन है, जो हमारी त्वचा को रंग प्रदान करता है, उसमें भी सल्फर होता है, अर्थात सिस्टीन होता है और सल्फर इसमें पाया जाता है। साथ ही साथ सभी आजकल हर कोई अपने बालों के लिए अलर्ट रहता है। बालों को जो मजबूत बनाता है या हमारे बालों की वृद्धि के लिए आवश्यक है विटामिन बी सेवन या बायोटिन, इसमें भी सल्फर मौजूद रहता है। विटामिन बी वन, बायोटिन, आजकल जो मार्केट में शैम्पू प्रोडक्ट होते हैं देखिएगा कि उसमें बायोटिन युक्त प्रोडक्ट ऐसा भी विज्ञापन जारी किया जाता है। कुछ लोग अपने बालों को स्वस्थ रखने के लिए बायोटिन के टेबलेट्स भी खाते हैं। ये बिना डॉक्टर की सलाह के आपको नहीं खाना है, तो आपको केवल जानकारी रखना है कि जो बायोटिन होता है, बी सेवन होता है, उसमें भी सल्फर पाया जाता है। तो इस प्रकार से सल्फर पौधों में अत्यंत ही आवश्यक एलिमेंट है, ग्रंथिका के निर्माण में भी यह आवश्यक है। अब हम देखते हैं इसकी कमी। सल्फर की कमी से भी क्लोरोसिस होता है, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले भी देखा है। इसमें पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, पौधे बौने हो जाते हैं और तना कमजोर हो जाता है। इस प्रकार से वृद्धि पर सीधा-सीधा असर सल्फर की कमी से होता है और इसकी कमी से कम एंथोसाइनिन का निर्माण भी होता है। आगे जो चैप्टर है उसमें इसका डिटेल से आप अध्ययन करेंगे।